उत्तर प्रदेश के रामपुर विधानसभा सीट के सपा विधायक रहे आजम खां की विधायकी रद्द होने के बाद अब भारतीय जनता पार्टी को भी तगड़ा झटका लगता दिख रहा है। जानकारी के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी विधायक विक्रम सैनी की विधायकी की सदस्यता रद्द हो चुकी है। हालाँकि आधिकारिक सूचना आना बाकी है। मुजफ्फरनगर के खतौली सीट से भारतीय जनता पार्टी विधायक विक्रम सैनी को एक मामले में कोर्ट ने दो साल की सजा सुनाई थी। जल्द ही विक्रम सैनी की सीट को विधानसभा सचिवालय रिक्त घोषित करेगा। रामपुर सीट के साथ साथ जल्द ही खतौली विधानसभा सीट पर भी उपचुनाव हो सकता है। ऐसी उम्मीद है पांच दिसंबर को रामपुर के साथ ही यहां चुनाव कराया जा सकता है। वहीं भारतीय जनता पार्टी विधायक विक्रम सैनी ने कहा है कि अभी लखनऊ से कोई लेटर नहीं मिला है। जब तक पत्र नहीं मिल जाता तब तक कुछ नहीं हो सकता और हमारा वकील जैसे ही तारीख मिलेगी वैसे ही उस पर बहस करेगा। बता दें कि मुजफ्फरनगर दंगे से पहले 27 अगस्त 2013 को मुजफ्फरनगर जनपद के गांव में गौरव और सचिन के हत्या के बाद पुलिस ने खतौली विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी विधायक विक्रम सैनी सहित 28 लोगों पर धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ सात, तीन सौ छत्तीस, तीन सौ तिरपन, पांच सौ चार और 506 में मुकदमा दर्ज किया था। जानकारी के मुताबिक विक्रम सैनी सभी 28 लोगों में से एक है। वहीं 12 लोगों को 11 अक्टूबर के दिन मुजफ्फरनगर स्थित एमपी एमएलए कोर्ट ने दो-दो साल की सजा सुनाते हुए दस-दस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया था, जबकि 15 लोग इस मामले में सबूतों के अभाव में बरी हो गए थे और एक की मृत्यु हो गई थी। अब देखना यह है कि विक्रम सैनी को इस मामले में राहत मिलती है या नहीं, उनकी मुश्किलें आगे और बढ़ती हैं या फिर वो वापस विधायक बन पाते हैं। खैर, आपका क्या कहना है इस पूरे मामले को लेकर के हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद, नमस्कार।